कि चलिए अब css के अंतरगत हम पढ़ने वाले फॉंट्स के बारे में फॉंट्स होते क्या है फॉंट्स का मतलब होता है जैसे हमने नौर्मली यह लिखे हैं धरकार ठीक है तो इसकी लिपी को चेंज करना है यानि कि इसको अलग-अलग जो लिपी में चेंज करना जैसे के प्रकार होते हो उसमें चेंज करना तो यह सारी चीज होती फॉंट तो फॉंट की फैमिली होती है इसके लावा फॉंट का साइज होता है ठीक है और फॉंट का वेरियंट होता है फॉंट की वेट होती है सारी चीज हम को यहां पर देखने मिलती है फॉंट के अंतरगत इ जैसे हमने जो लिखे हैं यह यह कहलाएगा टेक्स्ट कि टेक्स्ट कहलाएगा और इसी को चेंज करना यानि कि फॉंट के दोहर करते हैं इसके अलाबा देखें बोल्ड इटैलिक जो है और फॉंट के साइज है यह सारी चीजे किसके अंतरगत दी जाती है फॉंट के अंतरग होता है ठीक है इसका लाबा भी बहुत सारे फॉंट के प्रकार होते हैं इसका लाबाबा फॉंट फांड फंट के नाम होता है तो यहां देख सकते आप देखे एजनसी फीछ यह सारी चीज अर्कितेक्ट है बैंक खुरूटिक है ब्लेग लेक लेटर है कैलिबीरी है कोरियर है डेकोरेटिव है ठीक है यह सारे जो है फॉंट फैमिली के नेम हम देख सकते हैं ठीक है इसके अलावा बहुत सारी चीज़ हम देख सकते हैं जैसे जैसे मान लो एरियल में हम लिखते तो इस परकार के ऐरियल ब्लैक में डार्कनेस हो जाएगी वुक मैन में अगर देखें तो यहां देखें इस प्रकार के फॉंट हम को देखने मिलेगे अब बात करते हैं फॉंट की कुछ पॉपर्टी होती है तो फॉंट वहता है property को एक ही जगे पर दिया जा सकता फॉंट के साफ से ठीक है अगर सबको अलग अलग लेना थे यहां देखे फॉंट फैंबली अलग ले सकते हैं जिसे मैं फॉंट के प्रकार एरियल ब्लेक टाइम्स नी रोमनी सभी सैट किया जाता है फॉंट साइज के अगर बात करें देखें कंटेंड के लिए जो है फॉंट साइज यहां पर दिया जाता है फॉंट स्टाइल के बात करें फॉंट स्टाइल यहां सेट किया जाता है फॉंट वेरियंट के अगर बात करें स्मॉल कैपिटल लेटर को डिस्पले किया जाता है फ फॉंट है रिलेटिव मतलब फॉंट रिलेटिव सभी प्रॉपर्टी के वैलू को वैलू और कुछ स्पेसिफिक कीवर्ट का इस्तमाल करके इसको उप्योग किया जाता है जैसे देखिए यहां पर फॉंट हमने लिए तो बोल्ड हम ले सकते हैं 20 पिक्सल उसका फॉंट साइ फॉंट हमने लिए तो फॉंट हम ले सकते हैं यहां पर देखिए 25 पिक्सल यहां पर चलिए इसके अंतरगत नहीं हम एक पैरग्राप के अंतरगत लेते हैं तो अलग सो समझ में आएगा फॉंट हमने लिए ठीक है फॉंट हम ले सकते हैं 40 पिक्सल ठीक है उसका कलर ले सकत है ठीक है एरियल और क्या ले सकते हैं इसके लावा हम जो है इसको जो है बोल्ड ले सकते हैं ठीक है तीन चीजे ले सकते हैं या बोल्डर ले सकते हैं चलिए यहां पर हम जो इसको रिफ्रेस करते हैं तो अब देखिए जो पैरग्राफ है पैरग्राफ दोनों पैरग्राफ ह हमारे जो है इस style में change होगा है जो हमने दिये हैं 40 पिक्सल 40 पिक्सल के जगे हम कर देते हैं 20 पिक्सल और एरियल में आना चाहिए यह देखे कि टाइम्स न्यू रोमल अचली उसको रहन देते यहां देते हैं बर्दना देते हैं ठीक है कि फॉंट के जो प्रकार है वह आप नाम याद रख सकते हैं और यहां पर दे सकते हैं एरियल अगर ब्लैक दे देते हैं ठीक है तो इसको डैस लगाग देना पड़ेगा तो यहां पर यह काम कर लेगा ठीक चली यहां पर आप फॉंट के नाम आप दे सकते हैं अलग अलग प्रकार से जूबी आपके फॉंट के नाम मैं आपको फॉंट के नाम दिखाता हूं कहां से देखेंगे जैसे आप आप एमसबाट खोल लीजिए एमसबाट खोल लीजिए कोई भी और आप न्यू डॉकुमेंट बनाई है और यहां से आप देखिए एरियल कैसे लिखा जाता है ठीक है उसके आप देखिए आप बहुत सारे एरियल ब्लैक एरियल नेरो जो फॉंट के प्रकार है वो सारी देखने का मिलती है फोर्ण फेमिली ठीक हो फोर्ण फैमिली में देखिए हम यहाँ पर बहुत सारे देखने मिलते stitching रिप woveninta यह फिर जो है सैडो खडादेते हैं, इस सैडो खडादेते हैं, word Californ之 स्पेसिंग भी हठादेते हैं, word rep b video आपने और नॉर्मल यह देख रहा है, इसके लाब़ा हम इसकी जुआ है, जो बाकी की चीज़ फैम्ली में बहुत सारी चीज़ आती हैं, थीक है, यहा में देख सकते हैं, इसके अलाबा हम जो है फॉंट साइज लेना चाहते हैं तो फॉंट साइज हम दे सकते हैं यहां वहाँ एक साथ दे दिये थे यहां 40 पिक्सल हम अलाग से दे सकते हैं देखें बड़े हो गए उसके अलाबा हम जो है इसको कम कर देते हैं नॉर्मल भी अगर करेंगे जैसे 20 प शरय कोई कर चैपने वार्ट ईसके दोनाव का उसका मनें भापतरों सब्सक्राइब बसचे इसके पड़िये पड़ियों है इसके सब्सक्कार में परक इस और सकते हैं। अन्さ कोई परकार सकते हैं चैसके में पॉल्ट भीएिवर्ट human आपकेो थे का सब्सक्राइब कैज पर इंगे कोडिएर ब debt भी स्थाथD वियुक्त सकते हैं तो मेंेन देंगा इसका है इस प्रपार किसमें सम स्मौल स्मॉली मीडिय亐ं एक्स्ट्रा लार्ज एक्स्ट्रा आदर इस सकते हैं pixel initial default value inherit मतलब जो parent class उसकी value यहां पर define हो जाती है ठीक है फिर होती है font style तो font style हम देख सकते हैं italic oblique और normal दे सकते हैं तो यहां देखे font जो style है font style हम दे सकते हैं italic ठीक है यहां पर refresh कर अगर देना है तो oblique भी दे सकते हैं ठीक है ठीक है उसमें कोई ज्यादा changes ने normal आप कर सकते और italic दे सकते हैं ठीक है italic हम देते हैं यह देखे ठीक इसके लाबा जो हम बात करें next property की यह तो font style हो कि font style में normal भी दे सकते हैं oblique भी और italic भी सभी चीज़े हम यहां पर दे सकते हैं उसका font variant के अगर बात करें तो यहां पर small capital को ध्यान में रखकर चीज़े दी जाती है ठीक आपर के slower case तो हम चलते हैं यहां पर font variant font variant में small caps इस प्रकार दिया जाता है तो हम इसको जो है refresh करके देखते हैं तो देखे यह देखे इसमाल कैपिटल में यहां पर आ गया है तो हम font के प्रकार चेंज करते हैं प्रकार करस्यू को हम कर देते हैं एरियल ठीक है यहां पर जो है स्माल कैपिटल आ गया है यहां फिर हम सेंज कर देते हैं तो भी वह हमको समझ में यहां जाएगा यह देखे यह हमने उप्योग कर लिए टैलिक है ठीक है टैलिक की जगे सीधा आ गया और स्मॉल केपिटल को ध्यान मा रख कर यहां पर ठीक यह आ जाता है इसके अलाब आपके की भी जो परपर्टी इसके अंतर रगत हमको बैलू देखने की मिलती है जैसे फॉइंट वेरियंट में आप ज के हाइड दे सकते हैं के हाइट मतलब जैसे आप बॉड़ करें क्वाइब तो चलेए यहां पर पहले दे कर देक लेते हैं कि लाइंट हाई लाइन हीट दे देते हैं जैसे ठीकिसा थेस्ञान करकर देखिए धे के लाइन यहाँ पर जो हो देखिए एक परग्राप पूरा आगया है और इसके अलावा अगर हम इसको बढ़ाते हैं जिसे 20 पिक्सल करते हैं mbad tomodus अगर ऑड़ायंगे तो और यहां पर चेन्ज हो जाएगी ठीकर चली यहांपर 50 पिक्सल कर देते हैं सब्सक्राइए लाइन का क्याप इहां पर चेंज हो रगा तो इसको यहां पर देंगे तक हम अपने साबसे सकते हैं नहीं तो आप भटा देंगे वह नौर्मल ले लेता ही जिसे नौर्मल जो था, वह औरइदी आ जाता है तो लाइन के हाईट हम देखिए हैं यहां पर लाइन हाईट टू द रिसकते हैं फाई नॉर्माल टुएंड़ पर्सेंट दे हैं 50 pixel 100 pixel यहां पर दे सकते हैं ठीक हैं इसके लावा पंट variant हमने देख लिए फंट वेडि भी होता है ठीक है फंट साइश हमने देख लिए फॉंट family हमने देख लिए फॉंट सारी combined property हमने देख लिए तो देखे हमारे तीन चीजे मतलब यहां पर जो है सारी जो प्रपर्टी से वह क्लियर हो चुके हैं मतलब हुने फॉंंट पढ़ लिए इसके पहले क्या बात करें था हमने जो है क्या कर चीजन पढ़ें इसके पहले हमने जो है measurement unit measurement unit के बारे मिए पढ़े उसके बाद हमने text प्रॉपर्टिस में मतलब बैल्व को पहले भी हमने बहुत सारी चीजियों को पढ़ लिया तो आप सिक्वेण्स में अगर लेक्टर देख रहे हैं तो आपको सारी चीज एक लिए यहां पर समय में आते हैं तो यह को को समझ में आ गई होगी फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंड बॉक्स में बता सकते हैं ठीक है मुझे डाउट जरूर मतलब जो डाउट है वह आपका जरूर करूंगा आने वाले लेक्चर्स में ठीक है इसके बाद हम जो है नेक्स्ट चेप्टर में करेंगे जो कि हमारा मार्जीन है कि अ कि अ